नमस्ते, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। बहुत चाहा उसको जिसे हम पा ना सके, ख्यालों में किसी और को ला ना सके। उसको देख के आंसू तो पोंछ लिए, लेकिन किसी और को देख के मुस्कुरा ना सके। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज इनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए अब शुरू करते हैं। अगर कोई व्यक्ति बुरी सोच के साथ बोलता या काम करता है तो उसे दुख ही मिलता है, और अगर कोई व्यक्ति अच्छे विचारों के साथ बोलता है या काम करता है तो उसकी परछाई की तरह खुशी उसका साथ कभी नहीं छोड़ती। जीत निश्चित हो तो कायर भी लड़ सकते हैं, बहादुर तो वो है जो हार निश्चित हो फिर भी मैदान नहीं छोड़ते। आप में जितना जोर है उतना जोर लगा दो, लेकिन पीछे मत हटना अपने लक्ष्य से। निश्चित ही जीत आपकी ही होगी। जो नहीं है हमारे पास वो ख्वाब है, पर जो है हमारे पास वो लाजवाब है। आपको हमेशा संतुष्ट रहना चाहिए और भगवान का शुक्रगुजार होना चाहिए। हमसे बेहतर भगवान जानते हैं कि हमें कब, कहां और क्या चाहिए। लहरों को शांत देखकर ये मत समझना कि समंदर में रवानी नहीं है। जब भी उठेंगे तूफान बनकर उठेंगे, अभी उठने की ठानी नहीं है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है शुभ रंग रहने वाला है वो रहेगा स्काई ब्लू यानी कि आसमानी, और ये शुभ अंक रहने वाला है आज के दिन के लिए नंबर दो रहेगा। तो आज जो है सितारे कहते हैं कि किसी बात से ज़्यादा परेशान होने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। उसे एक नए नज़रिए से अगर देखेंगे आप तो उसे बहुत ही कुछ सीखने को मिल सकता है आज के दिन। बदलती परिस्थितियों के साथ साथ अपने आप को भी आपको ढालना होगा परिस्थितियों के अकॉर्डिंग, यानी कि खुद को माहौल के अकॉर्डिंग बनाना होगा। आपके आसपास अगर कुछ ऐसा हो रहा है जिसे आप अनदेखा कर रहे हैं तो अपनी आंखें ज़रा खोलें, नहीं तो बहुत देर हो जाएगी और हाँ, इससे जो है आपका नुकसान भी हो सकता है। तो आपको जो है आज के दिन सतर्कता अपनानी होगी। अपने वातावरण के प्रति सचेत रहें। किसी करीबी दोस्त या फिर रिश्तेदार पर ज़्यादा भरोसा मत कीजिएगा, वरना आपको जो है निराशा हाथ में लग सकती है। तो आज पिछले समय से आ रही कुछ पुरानी समस्याओं का भी सॉल्यूशन होने से आपको बहुत ही ज़्यादा जो है अच्छी फीलिंग रहेगी, तनाव मुक्त हो सकते हैं और नज़दीकी रिश्तेदार और दोस्तों के साथ आपको बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंड करने का मौका मिल सकता है। हो सकता है कि आपके रिश्ते की बात ही चल जाए। जी हाँ, घर के रखरखाव संबंधी योजनाओं पर भी विचार विमर्श होता रहेगा। ध्यान रखना होगा इस बात का कि आपकी किसी नेगेटिव बात की वजह से कुछ लोगों से संबंध खराब हो सकते हैं, इसीलिए अपने जो स्वभाव है उसमें सरलता बनाए रखें।
घर परिवार से रिलेटेड कामों पर बहुत ज़्यादा जो है डिसिप्लिन रखना उचित बात नहीं रहेगी। इससे जो है उनकी कार्यक्षमता में कमी आएगी, इसलिए आपको थोड़ी ढील देनी चाहिए। आज आपको कुछ तनाव भी महसूस कर सकते हैं आज के दिन, क्योंकि आपका जो है काम में मन नहीं लगेगा। स्पेशली आज विद्यार्थियों को और जॉब करने वाले व्यक्तियों को उनका काम में मन नहीं लगेगा। अपनी प्राथमिकताओं को अच्छे प्रकार से समझ जान कर काम करेंगे तो बेहतर परिणाम मिलेंगे। आज फोकस बनाए रखना होगा, ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो मन जो है आपका इधर उधर भटक सकता है। और हाँ, दिन के अंत में असंतोष की भावनाएं पैदा हो सकती हैं जो कि तनाव को और बढ़ा सकती हैं। बल्कि आपको तो अपने वातावरण को जो है अच्छा बनाकर रखना चाहिए ताकि आप तनाव से मुक्त रहें। तनाव को दूर रखने के लिए आज थोड़ा सा समय खुद के साथ बिताइएगा। खुद के साथ अगर समय बिताएंगे तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जिनका आप समाधान अकेले में ही कर पाएंगे। परिवार को भी आज थोड़ा समय अवश्य देना चाहिए, स्पेशली अपने पेरेंट्स को, जो कि आप हमेशा नहीं रहते हैं। जी हाँ, आजकल के जो बच्चे हैं वो पेरेंट्स के साथ टाइम स्पेंड नहीं करते, मोबाइल के साथ करते हैं। तो आपको चाहिए अपने पेरेंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा समय दीजिए, उनकी कुछ बातें जो हैं अपने में लाइए, उनकी अच्छी बातें, आपको काफ़ी चीज़ें सीखने को मिल सकती हैं अपने पेरेंट्स से। साथ में आप एक दूसरे के सुख दुख साझा कर सकते हैं, किसी प्रॉब्लम का सलूशन भी मिल सकता है इससे। आज का ग्रह गोचर आपके लिए बहुत ही लाभदायक और खुशी से भरी परिस्थितियों भी बना रहा है साथ ही साथ में, इसीलिए जो है फोकस होकर अपने कार्यों पर ध्यान देना होगा। और हाँ, आलस से दूर रहना होगा, आलस को हावी मत होने दीजिएगा, वरना स्थितियां गड़बड़ा सकते हैं। अगर आप आलस को हावी नहीं होने देंगे तो स्थितियां बहुत ही बेहतर बननी शुरू हो जाएंगी। घर में बच्चों और दोस्तों में उनकी गतिविधियों पर आज आपको नज़र रखनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि किसी गलत रास्ते जाने की आशंका लग रही है आपके बच्चे की। बच्चे किसी गलत संगत में फंस सकते हैं, इसलिए उन पर नज़र रखना अभी से शुरू कर दीजिए। लेकिन गुस्से के बजाय अगर आप समझदारी से, शांति से, प्यार से काम लेंगे तो परिस्थितियां जल्दी ही सामान्य रूप ले लेंगी। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के व्यवसाय यानी कि बिजनेस और करियर की। तो बिजनेस और करियर में आज व्यवसायिक गतिविधियां कुछ बेहतर दिख रही हैं, प्रगति के इंपॉर्टेंट अवसर मिल सकते हैं, लेकिन किसी अन्य व्यक्ति का जो हस्तक्षेप है वो आपको आज नुकसान पहुंचा सकता है आपके कार्यक्षेत्र में। नौकरी पेशा व्यक्तियों को भी आज अपने काम के प्रति सावधानी बरतनी होगी थोड़ी बहुत। कार्यभार ज़्यादा रहेगा। कोई नया कार्य लेने से पहले अपनी क्षमता, कार्यभार और समय का भी ध्यान रखें, नहीं तो आप बहुत ही परेशान में जा सकते हैं, क्योंकि आप से तो उतना ही काम होता है जितना आप कर सकते हैं। ओवरलोड मत हो जाइएगा।
इसी के साथ ही आज व्यवसायिक क्षेत्र में कार्य की ज़्यादा अधिकता रहने के साथ साथ मेहनत के अनुरूप परिणाम भी मिलेंगे, लेकिन जितनी मेहनत करेंगे उतने ही आपको परिणाम मिलेंगे। अगर आप कम मेहनत करें हैं तो कम नतीजे देखने को मिलेंगे। अभी ज़्यादा मुनाफे की उम्मीद मत रखिएगा, काम चलाओ जैसा काम होता रहेगा। नौकरी पेशा व्यक्तियों को अपना काम समय पर कंप्लीट कर लेना चाहिए, वरना आज जो है किसी बड़े अधिकारी की नाराज़गी आज आपको सहनी पड़ सकती है। अगर कार्य क्षेत्र में आपकी कोई तनावपूर्ण स्थितियां बनी हुई थी पहले से तो उसका जल्द ही आज आपको हल मिल सकता है। साथ ही साथ में आज नक्षत्र और सितारे कहते हैं कि रुके हुए काम जो थे बहुत देर से वो भी चलने शुरू हो जाएंगे, तो एक बहुत ही अच्छी बात है आज के दिन। तो ये बात की बिजनेस और करियर की, और अब बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। लव लाइफ में आज पति पत्नी के संबंधों में बहुत ही मधुरता झलकती नजर आएगी, लेकिन पारिवारिक व्यक्तियों को उनकी इच्छा के अनुसार कार्य करने का भी अधिकार दें। साथ ही में अगर किसी ने आपका दिल दुखाया है तो उसे आज माफ़ कर दीजिएगा। जी हाँ, अगर आप माफ़ करेंगे तो भगवान भी आपको माफ़ कर देगा आपके सारे गुनाह। हमेशा प्यार से रहिए, जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि गुस्से तो सो, गुस्से से जो किसी बात का जो है वो सोल्यूशन नहीं निकलता है, इसलिए गुस्सा इंसान को तो करना ही नहीं चाहिए। गुस्सा पहले इंसान को जलाता है और फिर दूसरे इंसान को। तो अगर आप जलना चाहते हैं तो गुस्सा कीजिए, और अगर नहीं, शांति बनाए रखना चाहते हैं तो गुस्से से परहेज ज़रूर कीजिएगा। रिश्तों में आज चल रही परेशानियां जल्द ही हल हो जाएंगी। धैर्य और संयम बनाकर रखना पड़ेगा। परिवार के साथ मनोरंजन और आमोद प्रमोद से रिलेटेड कार्यों में समय स्पेंड कर सकते हैं आप। घर में आज कुछ सफाई का काम भी आप उसमें हाथ बटा सकते हैं, जिससे आपस में संबंधों में काफ़ी मधुरता देखने को मिलेगी। जी हाँ, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हेल्थ के बारे में। तो हेल्थ कहती है कि उमस भरी गर्मी की वजह से थकान, ब्लड प्रेशर ऐसी समस्याएं आपको देखने को मिलेंगी। सेहत का थोड़ा ध्यान रखिएगा। अपने विचारों को सकारात्मक बनाए रखें, ये अच्छे स्वास्थ्य की नींव है। आज आपको छाछ पीनी चाहिए। स्वास्थ्य बाकी लोगों का सामान्य रहेगा, पुराने रोगों से निजात मिलेगी। बाकी जो है मौसम की वजह से बस ध्यान रखिएगा, बाकी सब कुछ ठीक है। तो चलिए बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज के जो दिन है, आज आपको अपने इष्ट देव को जो है भोग प्रसाद वगैरह चढ़ाना चाहिए। इसी के साथ ही अगर आप पौधों को पानी देते हैं और हाँ तुलसी की पूजा करते हैं तो इससे आपको विशेष कर रूप से लाभ मिल सकता है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।